नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर सुप्रीम कोर्ट से बड़े झटके के बारे में। यूपी में प्राथमिक TGT PGT और शिक्षक भर्ती को लेकर सुप्रीम कोर्ट से कह सकते हैं एक बड़े झटके के बारे में। लेकिन ये जो झटका आप सभी को देखने के लिए मिलता है वो झटका किसी अभ्यर्थियों के लिए कम, इन शिक्षक भर्तियों के साथ साथ आयोगों को एक बड़ा झटका देखने के लिए मिला है। उनहत्तर हजार के साथ साथ हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की नई प्राथमिक और TGT PGT शिक्षक भर्ती के बारे में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से 7 नवंबर 2024 को एक बड़ा फैसला दिया गया है, जिसके बाद ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो पूरे तरीके से बदल जाएंगी, क्योंकि शिक्षक भर्ती के अंदर अब जो मनमाने नियम है वो नहीं बनेंगे। चाहे वो अगर बात की जाए यूपी टीजीटी को लेकर हो, प्राथमिक के बारे में हो, या TGT PGT के बारे में, या इसके अलावा और भी तमाम भर्तियों को लेकर डिटेल में बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं मुद्दे की, और मुद्दा है आप सभी के सामने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के साथ साथ उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। आप जानते हैं कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में इतने विवाद लगे हैं कि जिनका निस्तारण इस जन्म में पूरा होगा कि नहीं लगता नहीं है, क्योंकि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को तकरीबन छह साल हो चुके हैं। ये एक ऐसी भर्ती थी जिसमें कई लोगों की तो जिंदगी बन गई, लेकिन बहुत सारे लोगों की जिंदगी खराब भी हो गई। छह साल से नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन इसलिए नहीं आया क्योंकि ये जो भर्ती है वो लटकी हुई है। जब भी नई भर्ती का मामला आता है तभी इसके अंदर का जो कहीं ना कहीं खून है वो खोल जाता है और कोई ना कोई order सुप्रीम कोर्ट high court से आ जाता है। उसकी वजह है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती। जितनी बड़ी भर्ती थी, जितनी खुशियां लेकर के आई थी, उतने ही दुख कहीं ना कहीं इसने अभ्यर्थियों को दिए हैं, चाहे वो उनहत्तर हजार से जुड़े हों या उनहत्तर हजार से ना भी जुड़े हों। लेकिन एक बड़ी अपडेट और सामने निकल कर आ रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से, और ये है शिक्षक भर्तियों के अंदर मनमाने नियमों को लेकर। वैसे तो अगर बात की जाए शिक्षा सेवा चयन आयोग के लिए भी एक बड़ी सीख है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो आदेश दिया है उसके मुताबिक अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑर्डर को अगर ये सरकारें मानती हैं तो निश्चित तौर पे भर्तियों के अंदर जो मनमाने नियम है वो नहीं बनेंगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से कहा गया है कि भर्तियों के अंदर भर्ती शुरू होने के बाद किसी प्रकार का कोई भी नियम या कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। अब जब बात इस मामले पर की जा रही है तो हम उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को कैसे भूल सकते हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती जब से निकली है तरह तरह के बदलाव हमें देखने के लिए मिलने लगे हैं। एक सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण बदलाव हमें देखने के लिए मिला था उनहत्तर हजार में, वो थी कट ऑफ को लेकर। आपने देखा था जो कट ऑफ लगाया गया था, जिसको पासिंग मार्क कहें या जो भी कहना चाहें क्वालिफाइंग मार्क्स, लेकिन लगाया तो परीक्षा के बाद गया था, ये एक सच है। अगर ये एक दिन पहले परीक्षा से लगा देते तो दिक्कत नहीं आती, और ये जो भर्ती, अ, सालों साल कोर्ट में लटकी रही थी 2018 से लेकर 2020 के बीच में, तो दो साल इस भर्ती को इंतजार नहीं करना पड़ता। लेकिन अधिकारियों की गलती या हीला हवाली के चलते ये मामला सालों साल लटका रहा। अब एक ऐसा ही मामला देखने के लिए मिलता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर। वहां पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस पर एक बड़ा आदेश दिया है और ये आने वाले समय के अंदर हर भर्ती में काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश को लेकर। अगर आप स्क्रीन पर देख पाए सुप्रीम कोर्ट का आदेश तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर दिखा देते साइड से, है ना, काम की चीज़ें पढ़ेंगे फिर उसके बाद मैं इस मामले बताऊंगा, क्योंकि ये उनहत्तर हज़ार के लिए भी है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में भी तो कट ऑफ लगाया गया था परीक्षा के बाद। जब मामला सुप्रीम कोर्ट में गया तो वहाँ के जो जजेस थे उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, लगा दिया तो लगा दिया, या जो भी कहना चाहो, फिलहाल के लिए जब मान ही कर दिया तो यही कह सकते हैं कोई बात नहीं। अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के समय कोर्ट ने क्या आदेश दिया और आज क्या आदेश दिया वो बेहद महत्वपूर्ण है। आप अपनी स्क्रीन के राइट साइड में देखिए, छोटी सी आपको जो स्क्रीन है वो दिखेगी और वहां पे आपके सामने कुछ चीज़ें शो होंगी। I hope कि आपको दिखी होगी, लेफ्ट साइड में या राइट में ऊपर की तरफ देख लीजिए। इसके अंदर जो जानकारी आप सभी के लिए दी गई है आप उसको थोड़ा सा फोकस करें तो आप पाएंगे कि यहाँ पे आपको बताया क्या जा रहा है। अगर बात की जाए इसके अंदर भर्ती को लेकर वो क्या कहना चाहते हैं उसको देख लेते हैं। यहाँ पे आप सभी देखेंगे इसमें जो ये मामला लगा हुआ था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर, यहाँ पे एक बड़ी अपडेट आप सभी के सामने निकल के आ रही है कि नौकरियों में भर्तियों को लेकर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि भर्ती शुरू होने के बाद नियम नहीं बदले जा सकते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट एक तरफ इस बात को कहता है कि भर्ती शुरू होने के बाद में जो नियम है वो नहीं बदले जा सकते हैं, जबकि दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से ही उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले को लेकर भर्ती शुरू होने के बाद नियम बदल दिए गए थे। अगर आपको याद नहीं है कट ऑफ साठ पैंसठ का मामला, तो कम से कम इतना तो आपको याद होगा कि कोर्ट के माध्यम से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में सिर्फ कट ऑफ ही नहीं बदली गई। आपने देखा होगा कि गलत क्वेश्चंस के जो आंसर दिए गए थे उसको भी सरकार ने पहले कंसीडर नहीं किया। मामला सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के बेंच के माध्यम से माना गया कि आंसर की में एक नंबर का जो कॉमन है मिलना चाहिए। बाद में जब ये देखा गया कि उनहत्तर हजार में अगर एक नंबर सबको कॉमन दिया तो पूरी की पूरी जो उनहत्तर हजार भर्ती है वो रद्द हो सकती है, और इस बात के डर से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि जो एक नंबर कॉमन है वो सिर्फ याचियों को दिया जाए। अब गलती सरकार की, गलती अधिकारियों की, भुगतान किसको हुआ? जो एक नंबर से बाहर हो गया। अगर उसको एक नंबर वो कॉमन मिल जाता तो शायद नौकरी भी मिल सकती थी, लेकिन वो याची नहीं बने और उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। अब ये तो उनहत्तर हज़ार के अंदर भी हो चुका है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार में कट ऑफ जो लगाया गया था परीक्षा के बाद था, जबकि यहाँ पर जो कोर्ट का आदेश है उसके मुताबिक नौकरियों में भर्ती को लेकर सुप्रीम कोर्ट का आदेश, भर्ती शुरू होने के बाद नियम नहीं बदलेंगे, इस प्रकार के जो आदेश है वो दिए गए। ये मामला राजस्थान से संबंधित था, जिसमें लिखा हुआ है कि प्रक्रिया शुरू होने के बाद नियम बदलने पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि जो राजस्थान के अंदर भर्ती निकाली गई थी, इंटरव्यू करवाने थे, इंटरव्यू करवाते समय क्या किया गया कि वहां पे बदलाव कर दिया गया। मामला हाई कोर्ट से होकर के सुप्रीम कोर्ट गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से इस प्रकार के नियम बदलने को लेकर सिरे से नकार दिया गया है। अब इस आदेश के आ जाने के बाद से उत्तर प्रदेश में चाहे कभी भी नई भर्ती या नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आता है और उसके अंदर फिर से अगर इस प्रकार के नियम बदले जाते हैं तो देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट फिर किस क्या आदेश देगी, क्योंकि उनहत्तर हज़ार में पहले हो चुका है, है ना। सेम चीज़ तो उनहत्तर हज़ार में हुई थी, इसको लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट तक लटका रहा था। वहाँ पे सरकार और कोर्ट के माध्यम से बहस करने के बाद फाइनल जो डिसीजन निकला वो यही था कि ठीक है, जो कट ऑफ लगा दिया वो लगा दिया, अब भर्ती को आगे कंटिन्यू कर दिया जाए। ये मामला वैसे तो राजस्थान का था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है, पूरे देश भर की भर्तियों के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। अब आने वाले समय के अंदर जब भी उत्तर प्रदेश में चाहे वो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो या जूनियर का या TGT PGT का, उसके अंदर सरकार किसी प्रकार के नियम में बदलाव अब नहीं कर सकती है। लेकिन उनहत्तर हज़ार में तो बदलाव हो चुका है, क्या उनहत्तर हज़ार में कोई चीज़ें बदलेंगी? अब इसका जवाब तो है जी नहीं, लेकिन यस, जो आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया है उसको एक बार उनहत्तर हज़ार के समय रिव्यू किया जाता तो सरकार को झटका लगना आवश्यक था, क्योंकि सरकार समय समय पर इस प्रकार के बदलाव करती है और इसका खामियाजा अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ता है। आज तक उनहत्तर हज़ार के तरह तरह के मामले लटके हैं, उसकी वजह है सरकार या अधिकारियों के माध्यम से समय समय पर किए गए बदलाव। अब कोर्ट ने तो आदेश दे दिया है, कितना इसको फॉलो किया जाएगा भर्तियों में ये देखना दिलचस्प है। Thank you for watching this video.